Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है सैटरडे के दिन की है और अभी शाम का जो बज रहा था साढ़े चार और यहाँ पे देखिए मतलब सुबह से ही बारिश हो रही है। बारिश बिल्कुल भी मतलब ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है और जैसे ही बारिश स्टार्ट हुआ है ना, ठंडी और भी बढ़ गई है क्योंकि अभी जो है दिसंबर का मतलब महीना है तो इस महीने में तो सर्दी ऐसे ही बढ़ जाती है। दो ही महीने तो सर्दियाँ बहुत ज़्यादा लगती है, दिसंबर में और जनवरी में। तो यहाँ पे ना मतलब बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है कि मतलब ठंडी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में और बना ले रही हूँ चाय। तो यहाँ पे मैं चढ़ा दी हूँ गुड़ और पानी डाल के मैं चाय को चढ़ा दूँगी। उसके बाद फिर फ्रेंड्स मैं इधर हस्बैंड को कुछ खाने का मन हो रहा था क्योंकि वो बारह बजे ही अपना लंच कंप्लीट किए थे। तो कुछ हल्का सा स्नैक्स वगैरह वो खाते हैं। जैसे वो आ, कभी भी ना उनको मिक्सचर दीजिए तो वो नहीं खाएँगे, लेकिन अगर उसमें मूढ़ी वगैरह मिक्स कर दीजिए और उसमें हल्का सा मिक्सचर मिक्स कर दीजिए, प्याज वगैरह डाल दीजिए तो वो बहुत पसंद से खा लेते हैं। तो यहाँ पे एक कटोरी में मैं बाबू के लिए निकाल दी हूँ और एक कटोरी में हस्बैंड के लिए मैं डाल दी हूँ। तो थोड़ा सा मैं मिक्सचर डाली थी और थोड़ा सा मूरी, और ये ना दस रुपये वाला मिक्सचर था और सभी लोग खा लेंगे, मतलब हम सभी लोग, चारों लोग। तो यहाँ पे देखिए बाबू को दे दी हूँ और वो लेके चला गया है और उसके बाद मैं यहाँ हस्बैंड को दे दूँगी। और मुझे नहीं मन हो रहा था तो फिर मैं अपने लिए नहीं निकाली हूँ मिक्सचर, ऐसे ही फिर उसको बंद करके रख दी हूँ। और इधर देखिए मेरी चाय भी जो है ना बन गई है। तो चाय के साथ ना ख़ास करके बारिश के मौसम में या तो शाम के स्नैक्स में ना चाय के साथ अगर कुछ लेना रहता है तो मेरे यहाँ मूढ़ी, मूंगफली, मिक्सचर ये सब मिक्स करके लिया जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा नुकसान भी नहीं करता है और ये एक हेल्दी सा स्नैक्स हो जाता है तो शाम के टाइम में। तो यहाँ पे देखिए मैं दो कप चाय बना ली हूँ और मुरही मेरी बन गई है और अब मैं लेकर के जाऊँगी हस्बैंड के पास, उनको भी दे दूँगी और मैं भी चाय पी लूँगी। तो आ जाइए आप लोग भी बिल्कुल गर्मा गर्म चाय और मुरही खा लीजिए। उसके फ्रेंड्स देखिए अभी शाम का जो टाइम हो गया था, बज गया था सात और यहाँ पे आज ना मतलब इन लोग का फरमाइश था कि हस्बैंड को ये जो प्याज, जो ग्रीन वाली प्याज पत्ते वाली होती है, इसकी इन्हें पकौड़े बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये लाए हुए ना मतलब ज़्यादा दिन हो गया था, लगभग शायद तीन दिन हो गया था, लेकिन मैं ऐसे ही फ्रिज में इसको रख दी थी तो ये आ, मतलब सूख जाता। तो मैं इसका पकौड़े अभी बिल्कुल बनाने का मेरा मन नहीं था क्योंकि मतलब इतना ज़्यादा ठंडा लग रहा है ना कि हाथ पैर बिल्कुल एकदम सुन्न सा हो जा रहा है, एकदम जो एकदम कनकन सा हाथ लगता ना लग रहा हाथ में बर्फ़ सा जम जाएगा। और पानी तो बिल्कुल भी छूने का मन नहीं हो रहा है, लेकिन हस्बैंड का मन था और तो मैं यहाँ पे इसके पकौड़े बना दूँगी। तो प्याज के पकौड़े मेरे दोनों बच्चे नहीं खाते हैं, तो वो लोग बोले कि मम्मी मेरे लिए आलू चॉप बना देना। तो मैं आलू को पहले बॉयल कर ली थी, अब बॉयल करके मैं रख ली हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं सबसे पहले प्याज के जो है ना ये जो प्याज बिल्कुल बन गया है उसको मैं निकाल करके साइड में कर लूँगी। उसके बाद जो भी इसके सूखे पत्ते हैं इसको मैं निकाल के साफ़ कर लूँगी। उसके बाद फिर फ्रेंड्स मैं यहाँ पे देखिए एक एक जो प्याज थे ना वो मतलब जो बहुत बड़े हो गए थे वो सब्ज़ी में काम दे देंगे क्योंकि पत्ते ज़्यादा थे और पकौड़े खाने वाले लोग कम थे तो इसीलिए मैं उसको भी उधर साफ़ करके रख ली हूँ। और यहाँ पे देखिए आलू भी मेरा बॉयल हो चुका था तो आलू को मैं छील लूँगी और पकौड़े हस्बैंड और मैं खा लूँगी और आलू चॉप जो है बच्चे खा लेंगे, सभी लोग खा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए आलू को बॉयल करके थोड़ा सा धनिया पत्ती, हरी मिर्च और यहाँ पे थोड़ी सी कलर के लिए देगी मिर्च, चाट मसाला और ये जीरा पाउडर और धनिया पाउडर थोड़े थोड़े मतलब सभी मसाले मैं डाली हूँ और उसको अच्छे से मतलब मैश करके उसका जो आलू का जो चोखा है वो मैं बना के रख ली हूँ। उसके देखिए उसका मैं यहाँ बैटर तैयार कर ली हूँ तो ले ली हूँ बेसन, अदरक लहसुन का पेस्ट था, उसमें थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, नमक, थोड़े से बेकिंग पाउडर और इसमें भी थोड़े से मैं बेसिक मसाले डाली हूँ थोड़े थोड़े बिल्कुल। और बस इसको अच्छे से एक पेस्ट बना लूँगी, जैसे कि आलू चॉप के पेस्ट बनते हैं वैसे ही। ये थोड़ा सा तेल ज़्यादा ही सोखता है। तो उधर मैं देखिए आलू का टिक्की भी तैयार मैं कर ली थी और उसका बैटर को भी मैं तैयार करके ढक के रख दी हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं देखिए हरी प्याज जो कट कर ली थी उसमें मैं डाल दी हूँ बेसन और फिर वही सभी बेसिक मसाले थोड़े थोड़े थोड़ा सा हींग और इसको भी मैं अच्छे से मैश कर ले रही हूँ बिल्कुल। <clears throat> इसमें भी मैं थोड़ा सा भी एक बूंद भी पानी नहीं डाली हूँ क्योंकि जो ये प्याज है ये खुद ही पानी छोड़ता है। तो बस देखिए ये अच्छे से इसको मैं मतलब बहुत अच्छे से इसका पेस्ट बना के रख ली हूँ। और उसके बाद मैं देखिए जो मैं आलू मैश करके रखी थी ना वो सभी आलू के पहले मैं इस तरह से टिक्की बना ली हूँ। तो इतना सारा टिक्की बन चुका है। और बस अब इधर मैं कढ़ाई में तेल डाल दी थी, तेल गरम हो गया तो बस टिक्की में ऐसे ही मैं डाल ले रही हूँ लग इस उसमें डीप कर करके। और यहाँ पे देखिए <clears throat> मैं जो है यहाँ पे बिल्कुल ये ब्राउन हो गया है, मीडियम फ्लेम रखी थी। उसके बाद मैं यहाँ पे निकाले, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये आलू चॉप हुआ था बिल्कुल मार्केट के जैसा। और यहाँ पे उसके साथ हरी चटनी और दो यहाँ पे जो मिर्चें थे हरी मिर्च को भी मैं रख ली हूँ, तो वो मैं हस्बैंड को लेकर के दे दी हूँ। हस्बैंड और बेटा दोनों खा रहे थे और बेटी भी वहीं पे थी। और इधर मैं थोड़े से निकाल ली हूँ प्याज वाले पकौड़े, तो ये भी मैं उन लोग को जैसे मैं निकाल ली हूँ कढ़ाई से वैसे मैं उन लोग को दे दी हूँ, वो लोग भी खा लिए थे और मैं भी खा ली थी। उसके बाद फ्रेंड्स डिनर में कोई कुछ भी नहीं खाया क्योंकि शाम का टाइम हो ही गया था, मेरे यहाँ डिनर रात में ही बनता है, तो सभी लोग जिनको जितना खाना था ना वो लोग खा लिए थे। और उसके बाद फिर मैं रात में कुछ भी नहीं बनाई, तो सब कोई खा लिया, मैं भी खा ली। और यहाँ पे मैं आ गई, सभी जो बर्तन थे वो मैं साफ़ कर ली हूँ। उसके बाद मैं किचन को भी क्लीन कर लूँगी। तो ये जो लोहे का कढ़ाई है ना, इसको साफ़ करने में बहुत ही मुश्किल होती है।
तो सभी बर्तन पहले मैं धो के निकाल ली हूँ, उसके बाद ये इस कढ़ाई को मैं साफ़ करी क्योंकि या तो पूरियाँ तलिए या तो पकौड़े बनाइए तो वो जो चीज़ होता है ना, कढ़ाई वगैरह बहुत ज़्यादा उसमें ऑयल होता है, जिसके चलते सभी बर्तन के साथ मैं नहीं धोई थी, सभी बर्तन धोने के बाद इसको धोई हूँ। और उधर कढ़ाई को भी अच्छे से धो के और एक सूखे कपड़े से मैं उसको अच्छे से रगड़ रगड़ के पोंछ ली हूँ और एक साइड में रख दी हूँ। और अब मैं चूल्हे को एक बार ऐसे ही बर्तन धोने वाले से ना मतलब साफ़ करके और ऐसे एक गीला कपड़ा करके उससे मैं अच्छे से रगड़ कर साफ़ कर दूँगी। ऐसे जो किचन है ज़्यादा गंदा नहीं हुआ है क्योंकि रोटी वगैरह बनाइए तो ज़्यादा ही किचन गंदा हो जाता है, जो बर्तन वर्तन गिरता है। लेकिन जब सूखा सूखा चीज़ कीजिए तो ज़्यादा गंदा नहीं होता है। ऐसे भी मैं सब्ज़ी वगैरह कुछ भी काटती हूँ तो साथ ही साथ उसको साफ़ करते जाती हूँ, जैसे उसके छिलके वगैरह मैं डस्टबिन में डालते जाती हूँ तो ज़्यादा मेरा किचन जो है मैसी नहीं रहता है। ये मेरा आदत है शुरू से। तो बस यहाँ पे किचन को भी मैं साफ़ कर लूँगी और अभी सोएँगे नहीं हम लोग क्योंकि अभी जो टाइम हो रहा था, बज रहा था नौ और हम लोग मतलब पकौड़े वगैरह खा के बैठे थे और बैठने के बाद फिर हस्बैंड चाय मांगे तो हस्बैंड को भी मैं चाय दी और मैं भी चाय पी ली। और अभी सर्दियों के टाइम में ना ऐसा मन होता है कि दिन भर ही चाय पिएँ। और हमारे यहाँ ना बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही है, इतनी ठंडी लग रही है फ्रेंड्स मैं क्या बोलूँ और कि मतलब एकदम ना पानी छूने का मन नहीं हो रहा था, लग रहा था कि हाथ तो मेरा हाथ है ही नहीं। और जब सर्दियों में ना बारिश स्टार्ट हो जाता है तो ठंडी दोगुना हो जाता है तो वही है। तो बस इन लोग का जो फरमाइश था, इन लोग को बना के मैं खिला दी हूँ, इतनी मतलब कड़ाके की सर्दी बिल्कुल मन नहीं हो रहा था कि मैं कुछ भी करूँ, मन ही नहीं हो रहा था कि मैं बिस्तर से उठूँ। लेकिन खाना है, पेट है तो खाना बनाना ही है, खाना ही पड़ेगा। और उसके देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे एक सस्पेन फिर पानी को गुनगुना कर रही हूँ और मेरे यहाँ ग्यारह बारह बजे तक सभी लोग जगते हैं क्योंकि आदत पड़ा हुआ है। आज ज़्यादा हस्बैंड को भी मार्केट का काम नहीं था क्योंकि बारिश हो रहा था तो वो भी घर में थे, लेकिन वो भी अपना पेपर वर्क ये सब करते रहते हैं और बच्चे जो है पढ़ाई कर रहे थे और मैं टीवी देखती हूँ तो लेट में ही सोने जाएँगे और पानी भी यहाँ डिस्पेंसर में ख़त्म हो गया था तो इसको भी मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी और साफ़ करके इसको भी रख दूँगी। उसके बाद जब दूसरा वाला जो जार है ना, इसमें हस्बैंड से रखवा लूँगी। तो यहाँ पे देखिए मेरा पानी उधर गर्म हो रहा था और जब मैं सोते टाइम तक ना एक बॉटल जो भी मेरा थर्मस में पानी है इसको मैं पी लेती हूँ। तो जब भी मैं डिनर करती हूँ, डिनर करने या लंच या ब्रेकफास्ट के एक घंटा के बाद ही पानी लेती हूँ। अगर आप ना गुनगुना पानी लेते हैं अपने खाना खाने के बाद तो आपका मेटाबॉलिज्म जो है ना वो बहुत अच्छा हो जाता है, तो आपका वेट भी लूज।